सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज का वीडियो किसी दवा के बारे में नहीं होकर एक बीमारी के बारे में है, जिसके लिए आपने मुझे काफ़ी कमेंट्स किए थे और उस बीमारी का नाम है dengue fever. इस वीडियो में हम जानेंगे dengue fever क्या है, किस कारण से ये होता है, क्या-क्या इसके लक्षण होते हैं, इस बीमारी को ठीक करने के लिए क्या-क्या दवाइयाँ दी जाती है, कौन से इंजेक्शन दिए जाते हैं, साथ ही इस बीमारी में क्या-क्या खान-पान लेना चाहिए जिससे पेशेंट को जल्दी इंप्रूवमेंट मिले। ये सभी बातें जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। dengue fever एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है जो मच्छर के काटने पर होती है। मच्छर के काटने के पाँच दिन बाद में व्यक्ति में इसके लक्षण दिखाई देते हैं और अगले सात दिन तक ये लक्षण रहते हैं। लक्षण तीन दिन से लगाकर जो पांचवा दिन है उसमें बहुत ज़्यादा रहते हैं, पेशेंट को ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है। और dengue fever में अगर समय रहते मरीज को ट्रीटमेंट नहीं दिया जाए, डॉक्टर को नहीं बताया जाए तो मरीज की मौत भी हो सकती है। इस dengue fever के लक्षण क्या होते हैं अगर इसके बारे में जानें तो सबसे जो कॉमन लक्षण है उसमें व्यक्ति को बहुत तेज़ बुखार आएगा जो 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से लगाकर 102 डिग्री फ़ारेनहाइट हो सकता है। इसके अलावा उसके हड्डियों में दर्द होना, जॉइंट्स में दर्द होना, गले में सूखापन लगना, गले में खारापन लगना, सूजन आना, ड्राई माउथ होना, भूख नहीं लगना, नोजिया तथा वोमिटिंग की स्थिति होना, पेशाब में जलन होना, हार्ट रेट का स्लो हो जाना, कुछ मूवमेंट करते समय थकान आ जाना। साथ ही एक और इसका मुख्य लक्षण है जो ब्लड टेस्ट करने के बाद में पता चलता है, वह है प्लेटलेट की काउंटिंग में कमी आ जाना। जो सामान्य प्लेटलेट काउंटिंग होती है डेढ़ लाख से लगाकर साढ़े चार लाख की होती है, लेकिन जब dengue fever होता है तो यह काउंटिंग डेढ़ लाख से कम भी आ जाती है। ये कुछ इसके लक्षण हैं। इन लक्षणों को देखकर आप ये कह सकते हैं कि व्यक्ति को dengue fever हुआ है। और यह dengue fever होने पर क्या ट्रीटमेंट डॉक्टर द्वारा दिया जाता है उसके बारे में हम जान लेते हैं। सामान्यतः जब पेशेंट को dengue fever होता है तो शुरुआत में ओरल ट्रीटमेंट ही उसे दिया जाता है जब तक कि उसकी स्थिति जो है सीवियर नहीं हो जाए। ओरल ट्रीटमेंट क्या है? ओरल ट्रीटमेंट में डॉक्टर द्वारा सबसे पहले बुखार को कम करने की एक दवा दी जाती है जिसका नाम है पैरासीटामोल टेबलेट, जो 650 मिलीग्राम दी जाएगी। इसे दिन में तीन बार तथा आवश्यकता पड़ने पर दिन में चार बार भी दिया जाता है। इसे हमेशा खाने के बाद ही लेना होता है और यह टेबलेट सात से आठ दिन या दस दिन भी लिए जा सकती है जब तक व्यक्ति को बुखार हो। इसके अलावा जो व्यक्ति को नोजिया वोमिटिंग मतलब उल्टी तथा मतली जैसा रहता है तो उसके लिए ओमेप्राजोल तथा डोमपेरिडोन का कॉम्बिनेशन या पेंटाप्राजोल डोमपेरिडोन का कॉम्बिनेशन कोई भी दे सकते हैं, जिस कारण से उसको उल्टी नहीं होगी और जो पेट में खाना खाया है वो जल्दी से पास हो जाए, वापस से खाना खाने की उसको इच्छा हो जाएगी। इसके साथ ही मरीज को O R S oral rehydration salt दिया जाता है और बहुत ज़्यादा लिक्विड पीने की सलाह दी जाती है। और कोई पेशेंट है जिसकी थोड़ी स्थिति ज़्यादा बिगड़ी गई हो तो उसको आईवी फ्लूइड भी दिया जाता है, जिसमें आर एल तथा डी एन एस दिया जाता है, वो आवश्यकता अनुसार देते हैं। और कोई पेशेंट है जिसको प्लेटलेट की कमी होने लग गई है, काफ़ी डेढ़ लाख से लगा, एक लाख से लगाकर डेढ़ लाख की काउंटिंग में है, तो उस समय से पपीते के पत्तों का रस दिया जाता है, साथ ही कैरिप्रिल टेबलेट दी जा सकती है। पपीते के पत्तों का रस या कैरिप्रिल टेबलेट दोनों में से कोई भी एक देनी होती है जिससे उसकी काउंटिंग धीरे धीरे बढ़ाई जा सके। और एक बात विशेष है जो आपको ध्यान रखनी है, व्यक्ति को कंप्लीट बेड रेस्ट करनी होती है, मूवमेंट नहीं करना होता है और खाने में सिर्फ लिक्विड डाइट ही देनी होती है, जिसमें आप जूस दे सकते हैं, नारियल पानी दे सकते हैं, किसी प्रकार का सूप दे सकते हैं और ईजीली डाइजेस्टिव फूड है वह उन्हें दिया जाना चाहिए। अब अगर बात करें कौन सी ओरल एंटीबायोटिक दी जाती है, तो हालांकि ये वायरल इन्फेक्शन है, एंटीबायोटिक ज़्यादा काम नहीं करती, लेकिन सामान्यतः जो प्रैक्टिकली देखा गया है dengue fever में जो एंटीबायोटिक काम करती है वो होती है एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवोनिक एसिड 625 मिलीग्राम टेबलेट, जो एडल्ट के लिए है। बच्चों में ये इसकी स्ट्रेंथ थोड़ी कम करके दी जाती है। और इस टेबलेट को आप मेडिकल स्टोर पे ऑगमेंटिन 625 नाम से तथा मॉक्सीकाइंड सीवी 625 के नाम से खरीद सकते हैं। इसको थ्रू आउट सेवन डेज तक दिया जाता है। यह सामान्य से जब स्थिति होती है व्यक्ति को उस समय, और जब व्यक्ति की स्थिति बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाती है, व्यक्ति के नाक में से खून आने लग जाता है, प्लेटलेट की कमी बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, उस समय उसको हॉस्पिटलाइजेशन करना होता है और उस समय जो इंजेक्शन दिया जाता है उसके बारे में जान लेते हैं। आईवी फ्लूइड व्यक्ति को रेगुलर तक लगाया जाएगा और वह आईवी फ्लूइड एक ही स्पीड से लगाया जाएगा, बिल्कुल फ्लक्चुएट नहीं करना होता है। उसके बाद में जो इंजेक्शन लगाया जाएगा वो एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवोनिक एसिड 1.2 मिलीग्राम का ग्राम का इंजेक्शन लगाया जाता है, जिसे दिन में एक बार ही आईवी रूट से लगाया जाएगा। और यदि कोई पेशेंट है जिसकी प्लेटलेट काउंट 10,000 के लगभग आ गई है तो उन्हें प्लेटलेट डायरेक्ट ही ब्लड में लगाई जाती है और इस तरह से कंप्लीट ट्रीटमेंट डॉक्टर द्वारा पेशेंट को दिया जाता है, उसकी जान बचाई जाती है और dengue fever को ठीक किया जाता है। यहाँ पे आप विशेष बात ध्यान रखें कि जो भी ट्रीटमेंट दिया जाता है सिर्फ हॉस्पिटल में डॉक्टर की देखरेख पर दिया जाता है। बिना डॉक्टर की देखरेख आप किसी प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं ले, आपको नुकसान कर सकता है। हाँ, यदि बहुत ही ज़्यादा फीवर है तो आप पैरासीटामोल टेबलेट ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ जान लेते हैं यदि किसी व्यक्ति को dengue fever हुए हैं तो क्या-क्या बातें ऐसी है जो उसे नहीं करनी चाहिए। उसमें सबसे पहले उस व्यक्ति को ज़्यादातर कोशिश करनी चाहिए I am intramuscular जो इंजेक्शन है उसे अवॉइड करें, बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो तो ही लगाएं। इसके अलावा ओरल थेरेपी में एस्प्रिन तथा ब्रूफेन ये टेबलेट्स नहीं दें, आईवी फ्लूइड लगाने से बचें, साथ ही स्टेरॉइड दवा नहीं दें क्योंकि स्टेरॉइड का dengue fever में किसी भी प्रकार का रोल नहीं देखा गया है। तो ये सभी दवाइयाँ आपको नहीं देनी। इसके अलावा भी यदि कोई दवा आप ले रहे हैं, आपको dengue fever हुआ है, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताएं जिससे कि प्रॉपर आपको डोज एडजस्ट करके दवा दी जा सके। तो दोस्तों कंप्लीट जानकारी थी dengue fever के ट्रीटमेंट, लक्षणों तथा खान पान के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।